हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur Classes पर। gaur Classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों, case studies की जो सीरीज चल रही है उसी को कंटिन्यू करते हैं। आज की जो क्लास होगी उसके अंदर हम, अ, case studies करने वाले हैं Time Based Data की। Time Based Data की केस, अ, केस स्टडी आने के चांसेस हैं। इसमें दो हमारे पास मेथड है, या तो मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर है या फिर, अ, मूविंग एवरेज मेथड है। तो केस स्टडी में हो सकता है कि दोनों तरह से आपको क्वेश्चन करना पड़े, मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर से भी करना पड़े और मेथड ऑफ, अ, मूविंग एवरेज से भी करना पड़े। अच्छा, यहाँ पर जो हम क्वेश्चन ले रहे हैं वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको इस क्वेश्चन बैंक के अंदर मिलेंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन बैंक के अंदर आपको Applied mathematics का पूरा कंटेंट मिलेगा, चाहे वो एमसीक्यू हो, चाहे असर्शन बेस्ड क्वेश्चन हो, असर्शन एंड रीजन, या फिर आप case studies कह सकते हैं या सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कह सकते हैं। हर टाइप का क्वेश्चन आपको इसमें मिलेगा जो आपके एग्जाम की प्रिपरेशन में आपको पूरा पूरा हेल्प करेगा। तो अगर आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए एक अच्छे बुक की तलाश में हैं जो कि Applied mathematics को ही डेडिकेटेड हो, तो ये क्वेश्चन बैंक आप परचेज कर सकते हैं। इसको परचेज करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं, वहाँ पर आपको इसकी सॉफ्ट कॉपी और Hard कॉपी दोनों का लिंक अवेलेबल होगा। जैसे आप कंफर्टेबल हैं पढ़ने में, आप वैसे उसको ऑर्डर कर सकते हैं। Hard कॉपी के लिए आपको अपना एड्रेस डिटेल्स बाकी जो सारी चीज़ें हैं वो सारी सही से डालनी है ताकि Hard कॉपी आपके जो बताए गए एड्रेस पर प्रॉपरली पहुंच सके। उसके लिए कोई एक्स्ट्रा डिलीवरी चार्जेस नहीं है। जो फीस आपको, जो बुक की कॉस्ट है उसी कॉस्ट के अंदर ही आपको डिलीवरी आपके एड्रेस पर कर दी जाएगी। और सॉफ्ट कॉपी अगर परचेज करना चाहते हैं तो सॉफ्ट कॉपी आप डायरेक्टली वहाँ से परचेज कर सकते हैं। दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो अब जो क्वेश्चन यहाँ पर हमें दे रखा है case studies का, ये क्वेश्चन 2023 के कंपार्टमेंट एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। अब इस क्वेश्चन में कहता है कि the following data shows the percentage of rural, urban and sub urban Indians who have a high speed internet connection at home. तो ये डाटा आपको दे रखा है हाई इंटरनेट कनेक्शन का। आ, यहाँ पर ईयर 2016, 17, 18, 19, 20, 5 साल का डाटा हमारे पास है। ये रूरल एरिया का डाटा है, ये अर्बन का है और ये सेमी अर्बन का है। अब कहता है कि based on the above data answer the following question, derive straight line trend by the method of least square for the rural Indian. और इसके ऑप्शन में आपको क्वेश्चन दे रखा है find a straight line trend by the method of least square for the urban Indian. तो रूरल और अर्बन इन दोनों का ही आपको मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर से ट्रेंड इक्वेशन बनानी है। सिर्फ ट्रेंड इक्वेशन बनानी है। यहाँ कह रहा है कि डिराइव स्ट्रेट लाइन ट्रेंड, यानी ट्रेंड वैल्यूज नहीं निकालनी है, सिर्फ आपको ट्रेंड इक्वेशन बनानी है। उसके लिए आपको ए की और बी की वैल्यू चाहिए। अब जो आपके पास यहाँ पर डाटा दे रखा है उस डाटा को हम टेबुलर फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये आपके पास ईयर हो गए। यहाँ पर अब एक टेबल बना लेते हैं। तो यहाँ पर ये टेबल आपके पास आई है। टेबल का जो डाटा है यहाँ पर हम लिख लेते हैं। यहाँ पर आ गया ईयर। उसके बाद यहाँ पर जो ईयर है 2016, 17, 18, 19 और 20, ये लिख लिए। उसके बाद आ जाओ रूरल, यहाँ पर हम लेंगे पहले एक्स, ठीक है, यहाँ पर हम निकालते हैं एक्स।
तो x हम कैसे निकालेंगे? आपने देखा कि जो नंबर ऑफ ईयर्स है हमारे पास वो फाइव है, यानी n की वैल्यू फाइव है। अब n की वैल्यू फाइव है तो जो ओरिजिन ईयर होगा इसका, जो ये मिडल वाला ईयर है, इसको हम ओरिजिन ईयर ले लेते हैं, इस ईयर को। तो आपको जब x की वैल्यू निकालनी है तो x का मतलब हो गया कि आपको जो भी यहाँ पर ओरिजिन ईयर है उसको आपको माइनस करना है जितने भी टाइम आपको दे रखा है, मतलब T I minus origin year. तो यहाँ पर अगर 2018 में से आप 2018 को माइनस करोगे तो ज़ीरो आएगा। अब ऊपर एक एक कम हो रहा है तो सीधा माइनस वन माइनस टू आप लिख सकते हो, और नीचे प्लस वन और प्लस टू। ठीक है, उसके बाद एक कॉलम बना लेते हैं पहले एक्स स्क्वायर का। मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर में इन सब की रिक्वायरमेंट हमें पढ़नी है। तो यहाँ पर ये आ गया फोर, ये आ गया वन, ये आ गया ज़ीरो, यहाँ वन, यहाँ पर फोर। उसके बाद जो हम y वाली वैल्यू लिखते हैं, जो आपको ये डाटा दे रखा है, ये जो रूरल का डाटा है, इसको हम पहले ले लेते हैं y और y1 ले लेते हैं, क्योंकि हमें रूरल का भी चाहिएगा और अर्बन का भी चाहिएगा। ठीक है, तो रूरल का डाटा आ गया आपके पास कितना, three six nine sixteen twenty four. अब आपको एक कॉलम चाहिए जिसमें हमको x को y से मल्टीप्लाई करना होता है, तो x y one, तो x को y वन से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा minus six, minus one into six यानी ये भी माइनस सिक्स, यहाँ से आ गया जाएगा ज़ीरो, इधर से आ गया sixteen, twenty four to the forty eight. तो ये तो आ गया रूरल का डाटा। ऐसे ही आप डाटा लो अब अर्बन का, इसको हम नाम दे देते हैं Y one, Y two, Y one तो ऑलरेडी आ गया ना हमारे पास, तो वाई टू आ गया आपके पास nine eighteen nine eighteen twenty one twenty nine, उसके बाद आ गया थर्टी एट। अब यहाँ पर एक कॉलम बना लो एक्स वाई टू, तो एक्स को वाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू नाइन जा एटीन, फिर माइनस एटीन, उसके बाद ज़ीरो इंटू ज़ीरो, वन से इसको करेंगे ट्वेंटी नाइन और टू से इसको कर देंगे सेवेंटी सिक्स। अब आपके पास जो x है उसका टोटल भी आपको चाहिए होता है। ठीक है, सिग्मा x आ गया हमारे पास ज़ीरो, और x स्क्वायर है इसका टोटल आपको चाहिएगा, तो हमारे पास x स्क्वायर का टोटल आ जाएगा चार पाँच, मतलब टेन आ गया। उसके बाद आपको वाई वन का टोटल भी चाहिए, वाई वन का टोटल करते हैं तो ये आया हमारे पास फिफ्टी एट, और एक्स वाई वन का टोटल करेंगे तो यहाँ से देखो छः और छः बारह माइनस का, सोलह में से बारह माइनस करेंगे चार, यानी फिफ्टी टू हो जाएगा। इन सब का टोटल भी कर लेते हैं। इसका टोटल बन रहा है हमारे पास वन वन फाइव और इसका आ गया आपके पास सिक्सटी नाइन। ठीक है, जो हमें डाटा चाहिए था वो सारा कुछ हमारा आ गया ट्रेंड इक्वेशन निकालने के लिए। अब ट्रेंड इक्वेशन निकालने के लिए आपको ए की और बी की वैल्यू चाहिए होती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सिग्मा एक्स जीरो है। जब सिग्मा एक्स जीरो होता है तो अगर हम फर्स्ट पार्ट की बात करें तो ए की वैल्यू आ जाएगी sigma Y one divided by N. अब वाई वन आपके पास है कितना, फिफ्टी एट। फिफ्टी एट को अगर आप डिवाइड कर देते हैं किससे, फाइव से, एन फाइव है हमारे पास, तो ये आ जाएगा इलेवन पॉइंट सिक्स। ठीक है, अब बी की वैल्यू निकालेंगे तो बी की वैल्यू आती है हमारे पास sigma X Y one divided by sigma X square. तो सिग्मा वाई वन कितना है आपके पास, एक्स वाई वन आपके पास है फिफ्टी टू और एक्स स्क्वायर आपके पास आ गया टेन, तो यहाँ से आ जाएगा फाइव पॉइंट टू। तो इसकी जो ट्रेंड इक्वेशन बनेगी, ट्रेंड इक्वेशन का फार्मूला होता है A plus B into X. तो ए की जगह हमारे पास आ गया इलेवन पॉइंट सिक्स, बी की जगह आ गया फाइव पॉइंट टू इंटू में एक्स। तो ये वैल्यू बन गई आपके पास फर्स्ट पार्ट की। ठीक है, इलेवन पॉइंट सिक्स प्लस में फाइव पॉइंट टू एक्स। ऐसे ही जो अर्बन वाला डाटा है, ऐसे सेम इसी तरीके से आप उसको यूज़ कर लो। तो अर्बन वाले डाटा में इसका और में आ गया आपके पास, वहाँ से ए की वैल्यू निकालेंगे तो वहाँ सिग्मा वाई टू लेना है, सिग्मा वाई टू अपॉन में एन। अब सिग्मा वाई टू आपके पास है one one five, one one five, इसको डिवाइड करना है आपको फाइव से। ठीक है, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ट्वेंटी थ्री आ गया। बी की वैल्यू यहाँ से आप निकालेंगे तो sigma X Y two divided by sigma X square, तो ये आपके पास है सिक्सटी नाइन डिवाइडेड बाय टेन, तो ये आ जाएगा हमारे पास सिक्स पॉइंट नाइन। तो यहाँ से इसकी जो ट्रेंड इक्वेशन है ये बन गई twenty three plus six point nine X. तो जो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन के दोनों पार्ट हैं और वाले, ये आपके पास आ गए। अब उसके बाद जो इसका सेकंड पार्ट है उसमें क्या कहता है कि what is the forecast for the year twenty twenty one for the urban group using the trend equation. जो ट्रेंड इक्वेशन हमारे पास किसकी है, अर्बन की। तो अर्बन की हमारे पास ये वाली है। ठीक है, अब ये कह रहा है कि आपको ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए फोरकास्ट निकालना है। तो हमारे पास देखो ट्वेंटी ट्वेंटी तक का डाटा था, तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो x की वैल्यू आ रही है वो टू है, तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए x की वैल्यू थ्री हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको अर्बन वाले डाटा में x की जगह पर थ्री पुट करना है। ठीक है, if x equals to थ्री। तो जो आपके पास ट्रेंड इक्वेशन आएगी ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए, ये आ जाएगी twenty three plus twenty three plus six point nine into three. तो ये आ गया आपके पास ट्वेंटी थ्री प्लस थ्री से इसको मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ जाएगा फोर्टी थ्री पॉइंट सेवन। क्या गड़बड़ हो रही है भाई पेन में, फोर्टी थ्री पॉइंट सेवन, ठीक है। ये आ गया ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए हमारे पास वैल्यू। अब इसमें कहता है कि नीचे में what is the forecast for the year twenty twenty one for the rural group. अब रूरल ग्रुप की ट्रेंड इक्वेशन ये है, तो यहाँ पर भी आप एक्स की जगह थ्री पुट कर दो। अब यहाँ एक्स की जगह थ्री पुट करोगे तो ये आपके पास बन जाएगा, यहाँ ले लेते हैं इसको, y twenty twenty one equals to eleven point six plus five point two x. तो एक्स की जगह वही थ्री पुट करना है, eleven point six plus three to जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो ये बन गया आपके पास सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, फाइव सिक्स सेवन, और यहाँ आ गया ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू। तो ये बन गया आपके पास इसका रूरल ग्रुप का डाटा। तो इस तरीके से आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम सेकंड क्वेश्चन पे चले, सेकंड केस स्टडी पे चले, तो इस केस स्टडी में कहता है कि when observed for a long period of time a time series data can predict trend. ये सारी कहानी मतलब वो दे रहा है, क्वेश्चन से कोई मतलब नहीं है। हम क्वेश्चन पे चलते हैं सीधा कि आपको ये डाटा एक दे रखा है कि year, uh, sales in rupees thousands, 2015 में इतनी सेल हुई, 16 में इतनी सेल हुई, 17 में इतनी सेल हो गई, 18 में इतनी और 19 में इतनी ये सेल हो गई। अब यहाँ पर कहता है कि by taking year 2017 as origin, इसने हमें क्वेश्चन में बता दिया कि 2017 को आपको ओरिजिन लेना है तो उसी को लेना है। Answer, use method of least square to find the best fit trend line equation for Mrs Sunita business and show the steps you are working. तो आपको पूरा यहाँ पर straight line, uh, find the best fit trend line equation, ये आपको इसमें फाइंड करनी है, ठीक है। अब ये इसमें अगर आप फाइंड करेंगे तो आपको वही, uh, ट्रेंड इक्वेशन की लाइन बनानी है। उसके बाद इसके ऑप्शन में क्वेश्चन में कह रहा है कि demonstrate the technique to fit the best suited straight line trend by the method of three year moving average, also draw the trend line. अब यहाँ पर दोनों आपको क्वेश्चन करने हैं, मतलब दोनों में से कोई एक करना है वैसे तो, लेकिन आपको दोनों ऑप्शन दे रखे हैं भाई स्ट्रेट लाइन ट्रेंड या तो आप मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर से निकाल दो या आप मूविंग एवरेज से निकाल दो। अभी तो हम यहाँ पर यार दोनों करेंगे, लेकिन आपको क्वेश्चन करने से पहले पूरा चेक करना है कि आगे क्या दे रहा है। आगे कह रहा है कि what are the estimated sale for the Mrs Sunita business for the year. तो इसके लिए आपको जो ट्रेंड इक्वेशन चाहिएगी, यानी आपको ये क्वेश्चन करने के लिए मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर से ट्रेंड इक्वेशन तो निकालनी ही पड़ेगी। तो बेटर है कि अगर आप ऑप्शन आपके पास चूज ऐसे करने को आता है तो पहले बाकी चीज़ें पढ़ लो कि आपको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, उसी के हिसाब से जो ऑप्शन वाला क्वेश्चन है वो आपको चूज करना चाहिए कि आपको मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर से करना है या मेथड ऑफ मूविंग एवरेज से करना चाहिए। ठीक है, अब ये डाटा जो हमारे पास है, इस डाटा में 2015 से स्टार्ट है ईयर हमारे, तो हमारे पास जो डाटा है वो 2015 का है पहले, तो यहाँ लिखा हमने ईयर, यहाँ पर लिखते हैं हम ईयर, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में बनाया था 2015, 16, 17, 18 और 19। यहाँ भी हमारे पास पाँच साल हैं, तो यहाँ से आप x निकाल लेंगे। अब उसने क्वेश्चन में बता ही दिया कि 2017 को आपको ओरिजिन लेना है, तो x की वैल्यू निकालने के लिए जो भी आपको टाइम दे रखा है उसमें से 2017 को माइनस करना है। तो यानी यहाँ पर जीरो आएगा, इधर माइनस वन आएगा, इधर माइनस टू आएगा, इधर वन आ गया, इधर टू आ गया। उसके बाद आपको एक्स स्क्वायर निकालना है, तो ये आ जाएगा four one zero one four. उसके बाद आपको y चाहिए, y मतलब जो डाटा आपको ये दे रखा है thirty five forty two, thirty five forty two, forty six, forty one and forty eight. फिर कॉलम चाहिए हमें x और y का, तो x को इससे मल्टीप्लाई करोगे minus seventy, minus forty two, zero, forty one, ninety six. अब इन सबके टोटल चाहिए आपको, इसका टोटल करेंगे ज़ीरो आ गया, इसका टोटल करेंगे टेन आ जाएगा, इसका टोटल करेंगे y का, तो ये बन रहा है आपके पास 212 और इसका टोटल आ रहा है 25। ठीक है, ये सारे टोटल आपके पास आ गए। अब उसके बाद आपको a की वैल्यू निकालनी है, तो a का फार्मूला हमारे पास वही sigma y divided by n। तो सिग्मा y कितना है, सिग्मा y आपके पास 212, n है हमारे पास 5, तो ये आ जाएगा 42.4। ठीक है, उसके बाद b की वैल्यू निकाल लेते हैं। B की वैल्यू आएगी आपके पास sigma x y divided by sigma x square. तो एक्स वाई आपके पास 25 और आप 10 से इसको डिवाइड करेंगे तो 2.5, यानी इसकी स्ट्रेट लाइन ट्रेंड आ गया 42.4 प्लस 2.5x। ये हमारे पास इसकी ट्रेंड लाइन इक्वेशन आ गई। ठीक है, अब उसके बाद जो इसका सेकंड पार्ट है उसके लिए आपको three year moving average method से इसको कैलकुलेट करना है। तो थ्री ईयर मूविंग एवरेज से अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो उसके लिए आपके पास जो डाटा है, एक कॉलम आपको फिर से एक बार बनाना पड़ेगा, ईयर 2015, 16, 17, एटीन और नाइनटीन, ठीक है। और जो आपको ये डाटा दे रखा है, वाई जो हमें दे रखा था डाटा thirty five, forty two, forty six, forty one और फोर्टी एट। तो इसके लिए अब आपको थ्री ईयर मूविंग टोटल निकालना है यहाँ पर, थ्री ईयर मूविंग टोटल। तो तीन साल को टोटल करो, पहले तीन को लेते हैं, five plus two seven, seven plus six thirteen, इसको लिखेंगे हम बीच वाले के सामने, वन कैरी किया तो यहाँ पर आ गया ये ट्वेल्व, वन ट्वेंटी थ्री। उसके बाद आपने थर्टी फाइव को छोड़ना है, फोर्टी वन को लेना है, तो मतलब हम सिक्स नंबर इंक्रीज कर रहे हैं, तो सीधा इसके अंदर सिक्स आप ऐड कर दो, वन ट्वेंटी नाइन। उसके बाद आपको फोर्टी टू को हटाकर फोर्टी एट लेना है, तो सिक्स फिर इंक्रीज हो गया, तो यहाँ पर आ गया वन थर्टी फाइव। ठीक है, इस तरह से ये टेक्निक लगाकर आप अपना टाइम सेव कर सकते हो टोटल करते समय। उसके बाद यहाँ पर कॉलम निकालेंगे थ्री ईयर मूविंग एवरेज। तो थ्री ईयर मूविंग एवरेज आप निकालो। अब इसमें आप तो उसके लिए क्या करना है, आपको थ्री से इनको डिवाइड करना है, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पर थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, ये आ गया आपके पास। अब आप ये कह रहा है कि इसको आपको ग्राफिकली रिप्रेजेंट भी करना है, तो ग्राफिकली जब आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो आपको यहाँ पर ड्रॉ करनी पड़ेगी लाइंस, यानी ग्राफ बनाना है हमें। तो ग्राफ बनाते हैं, हमारे पास ये लाइन आ गई, एक ये लाइन आ गई। ठीक है, अब ये कहता है कि आपको जब ग्राफ बनाते हैं तो ग्राफ बनाते समय आपको कौन सा डाटा प्लॉट करना होता है। एक तो आपको ये ओरिजिनल वैल्यू है ये प्लॉट करनी है, और एक आपको ये वाली वैल्यू प्लॉट करनी है। तो ग्राफ में जब हम वैल्यू ले रहे हैं तो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू चाहिएगी हमें। अब यहाँ पर जो डाटा आप नीचे शो करेंगे, यहाँ पर जो नीचे आप डाटा शो करेंगे ये ईयर हो गया आपके पास यहाँ पर 2015, ठीक है, यहाँ 2016, 2017, इक्वल इक्वल गैप पर आपको इसको ले लेना है 2018, 2019।
ठीक है, उसके बाद जो ये एक्चुअल डाटा है ये आपको प्रेजेंट करना है। तो एक्चुअल डाटा को आप यहाँ पर पॉइंट प्लॉट कर लो और पॉइंट प्लॉट करके उसको आप मार्क करो। तो 2015 के सामने 35 है। यहाँ पर आप इस डाटा के हिसाब से ना प्रॉपर गैप लेना, जैसे यहाँ पर डाटा दिख रहा है तो मेरे ख्याल यहाँ पर 10 10 का गैप ठीक है, तो 10 इधर 20 30 40 50, तो यहाँ पर है 35, तो 35 आ जाएगा 2015 पर और यहाँ पर इसके सामने। आप जब ग्राफ पे बनाओगे तो आपको बिल्कुल एग्जैक्ट बनेगा। फिर 2016 के सामने 42, तो 40 से दो लाइन ऊपर चले जाएंगे 42, फिर 46, 46 थोड़ा सा और ऊपर चले गए, 41, 41 वापस नीचे आ जाएंगे। उसके बाद है 48, तो 48 50 से दो लाइन नीचे आ जाएगा। ठीक है, अभी आपको स्क्रीन पर हो सकता है कि ऊपर, थोड़ा सा ऊपर नीचे दिख रहा हो तो वो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऐसे हम देखते हैं तो थोड़ा सा पॉइंट इधर उधर हो जाते हैं। अब इन लाइंस को आपको ड्रॉ कर लेना है। ठीक है, यहाँ से इस पॉइंट से इसको ज्वाइन करना है, फिर इस पॉइंट से आपको इसको ज्वाइन कर लेना है, फिर इस पॉइंट से इसको ज्वाइन करना है, फिर इस पॉइंट से इसको ज्वाइन करना है। तो ये बन गई आपके पास एक्चुअल लाइन। ठीक है, इसको हम बोलेंगे एक्चुअल लाइन। अब जो दूसरी लाइन बनानी है आपको, वो बनानी है आपकी जो मूविंग एवरेज है उसकी। तो यहाँ पर आप देखो जो 2016 है उसके सामने वैल्यू रखनी है आपको 41, 15 के सामने नहीं रखनी। ठीक है, यहाँ पर तो आपके पास ये ब्लैंक स्पेस है, तो यहाँ 41 रखना है किसके सामने, 2016 के सामने। तो 2016 के सामने आप जाएंगे 41 पर, तो जो पहले वैल्यू थी उससे हल्का सा नीचे ही है बस। उसके बाद 43, तो 43, फिर उसके बाद यहाँ पर 45, 45 इधर आ जाएगा थोड़ा सा ऊपर। तो यहाँ पर जब आप लाइन बनाओगे, यहाँ पर जो लाइन बनाओगे तो आपको यहाँ से या तो आप कलर डिफरेंस करें लाइन में, ठीक है, या फिर आप डॉटेड लाइन बना सकते हो और इस पॉइंट को इससे ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, थोड़ा सा लाइन हमारी ऐसे हो गई ये। तो इस तरह से ही लाइन आपको रिप्रेजेंट करनी है। ये जो येलो वाली लाइन आएगी आपकी, ये क्या बन गया, ये बन गई यहाँ पर ट्रेंड लाइन। ये एक्चुअल लाइन है, ये आपकी ट्रेंड लाइन है। तो इस तरीके से आप ये ग्राफिकली इसको प्रेजेंट कर सकते हैं। तो जो पहले क्वेश्चन के दोनों पार्ट थे और वाले, वो दोनों हमने कर लिए। अब जो इसका सेकंड पार्ट है उसे करने के लिए हमें यहाँ पर जो ट्रेंड इक्वेशन है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं ये वाला पोर्शन डिलीट कर रहा हूँ। अगर आपको किसी को इसको स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हो। इसके बाद हम ये वाला पोर्शन कर देते हैं डिलीट।
ठीक है जी। अब यहाँ पर देखो सेकंड पार्ट में कहता है कि what are the estimated sale for Mrs Sunita business for year 2022। अब 2022 के लिए आपको निकालना है, तो 2022 के लिए आपको x की वैल्यू पहले डिसाइड करनी है कि वो क्या होगी। तो उसके लिए आप क्या देखेंगे, यहाँ पर 2019 पे जाओ, 19 पे x की वैल्यू 2 है, तो 20 पर x की वैल्यू 3 हो गई, 21 पर x की वैल्यू 4 हो गई, 22 पर x की वैल्यू 5 हो गई। तो आपको यहाँ पर x की जगह पर 5 पुट कर देना है। 42.4 प्लस 2.5 इंटू 5, तो ये बन जाएगा आपके पास 12.5, यानी इसकी जो ट्रेंड वैल्यू आपके पास वो आ जाएगी 56.9। ठीक है, अब यहाँ पर, अ, 54.9, सॉरी 54.9 है। अब यहाँ पर इसने पूछा था हमसे कि what are the estimated sales, तो सेल्स जो आपको दे रखी है ना, ये दे रखी है सेल्स इन थाउजेंड्स, तो जो आपके पास ये वैल्यू आएगी उसको आपको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देना है। तो sales in 2022, sales in 2022 क्या आएगी आपके पास 54.9 इंटू थाउजेंड, तो ये बन जाएगा 54900। ठीक है, ये इसकी, अ, सेल आ जाएगी 54,900। उसके बाद कहता है कि Mrs Sunita wishes to grow her business to yearly sale of rupees six, uh, sixty seven thousand four hundred. In which year will she be able to reach her target. अगर उसके वो अपनी सेल को 67,400 पहुंचाना है तो उसको कौन से टाइम में ये सक्सेस जो है वो मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का उल्टा करना है। आपने पहले इसमें ये निकाला था और x की वैल्यू दे रखी थी, अब आपको ये दे रखा है और x की वैल्यू पहले निकालनी है। तो यहाँ पर जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन में हम कैसे ले रहे हैं, हम यहाँ पर वैल्यूज़ को इस तरीके से लिख रहे हैं। तो यहाँ पर जो वैल्यू आपको दे रखी है 67,400, इसको आप जब आप इन टर्म ऑफ थाउजेंड ऐसे लिखोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास 67.4। ठीक है, जैसे हमने ये वाला करा है, हमने यहाँ 1000 से मल्टीप्लाई कर दिया था, यहाँ पर 1000 से डिवाइड कर दो, तो आपको, आपको जो यहाँ पर सेल वैल्यू है यहाँ पर रखना है आपको 67.4। ठीक है, 67,400 नहीं रखना, क्योंकि हमारे पास जो ये डाटा इक्वेशन के अंदर है वो इस फॉर्मेट में है, इसमें हमने 1000 से डिवाइड करके लिखा हुआ है। Is equals to 52.4 plus 2.5 into में एक्स। तो एक्स की वैल्यू कब होगी, जब हमारा सेल टारगेट इतना आ जाएगा। तो इसको यहाँ लाके माइनस करोगे तो 4 में से 4 माइनस हो गया, 7 माइनस 2 5, 6 माइनस 4 2, अब इसको इधर लाओगे तो x आ गया twenty five upon two point five, इसका आप डेसिमल हटा दोगे और यहाँ twenty five twenty five cancel, तो x की वैल्यू होगी टेन। X की वैल्यू टेन का मतलब है कि अब से दस साल बाद, ठीक है, दस साल बाद उसको ये अचीवमेंट मिलेगी। तो आपको दस साल किसके हिसाब से देखना है, आपको जीरो के हिसाब से देखना है, इसके हिसाब से मत देख लेना, ठीक है। दस साल बाद आपको जीरो के हिसाब से देखना है, तो ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन में उसको ये सक्सेस मिलेगी। तो जो ईयर आएगा ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन, ये आपका आंसर आएगा, ठीक है। दो हज़ार सत्ताईस में उसका जो सेल टारगेट है वो इतना पहुंच जाएगा। तो इन क्वेश्चंस के साथ ही आज की जो वीडियो है उसको हम यहीं पर फिनिश करते हैं। तो Time series के जो क्वेश्चन है case studies के, ये आपके एग्जाम में होपफुली आपको हेल्प करेंगे कि Time series के क्वेश्चन आपको किस तरीके से करने चाहिए। अगली वीडियो में मिलते हैं फाइनेंशियल मैथमेटिक्स के case studies के साथ। Thanks to all of you.